इंसान कल्पनाओं का समुंदर है हम ऐसी कल्पनाओं करते हैं जो शायद पूरे जीवन में कभी पूरी नहीं होंगी लेकिन इन में से कुछ कल्पनाओं ऐसी हैं जिन पर हमारी सोच का कोई जोर नहीं है और वे हैं हमारे सपने जो हम देखते हैं बंद आकों से कुछ सपने ऐसे होते हैं जिन पर शायद ही हमारा ध्यान जाता है या सुपह उठते ही उन्हें हम भूल जाते हैं या कहें ऐसे सपने जो हमारी दिन भर भीती घटनाओं पर आधारित होते हैं परन्तु कुछ सपने हमें एक अलग ही आलोकिक दुनिया में ले जाकर हमारे आने वाले दिनों में होड़ने वाली घटनाओं के बारे में सचेत करते हैं और क्या वाकई में ऐसा है आईए पता करते हैं क्या है सपने आने का कारण थ्योरी ओफ यूनिवर्स रावन इंफोर्मेशन के अंसार हमें नजर आने वाली हर चीज समय की सबसे चोटी इकाई, यानी की सेल्स की समों से मिलकर निर्मेश हुई है फिर चाहे कोई इंसान हो, कोई जानवर, कोई घ्रह या पूरा ब्रह्माण ये सभी प्रात्मी कूर्जा से निर्मेशन हुए परनाम है दूसरी और साहिक उर्जा किसी विक्सित हो चुके परणाम को उसकी जरूरतों या परणामों को पहचानने तता उस तक पहुँचने का रास्ता बताने में साहिता करती है जैसे आपका किसी प्रिक्षा में फेल क्या पास होना या आपकी पहली जौब तक आपको पहुंचाना किसी भी परणाम को बनने से पहले सेल्स अपनी ऊर्जा की तीव्रता को दूसरे सेल्स से समायोजन करके भढ़ाता है ताकि वह एक निश्चित रफ्तार पर पहुंच सके जिस पर कोई परणाम अपने अस्तित को एक ऊर्जा समू के रूप में ढाल सके जैसे की कोई मानव शरीर इसके लिए हर सेल्स अपने अंदर भेराई ऊर्जा की तीव्रता को अपने जैसे दूसरे सेल्स से जुड़ कर बढ़ाता है ऐसे सेल्स को सक्सेसिफ सेल्स कहते हैं और ऐसे कई successive cells मिलकर first info की एक ब्रांच को तयार करते हैं यहां सायक उर्जा अपनी first info की branches को उसके अगले successive cell खोजने में मदद करती है और उसके लिए रास्ते का चुनाव करती है जैसा कि हमने कहा सायक उर्जा first info के अगले successive cell को खोजने में उसकी मदद करती है इसके लिए सायक उर्जा time cycle में पहले से मौजूद अन्य सभी cells या परणामों से निकलने वाली उर्जा शेत्र का विशलेशन करती है हाला कि वो उनी उर्जा शेत्रों का विशलेशन कर सकती है जो या तो उसकी जैसी रफतार पर हो या उससे कम रफतार पर गत्मान हो इन विशलेशनों को फर्स्ट मीटिंग कहते हैं इनी विशलेशनों में वह उस cell को भी पैचानती है जिसकी उसे आवशकता है अब क्योंकि एक time cycle कई सारे information group का समू होता है तो हो सकता है वह cell किसी अन्य information group में गत्मान हो और उस तक पहुँचने के लिए फर्स्ट इंफो को कुछ चाहे अंचाहे इवेंट्स आवशक या अनावशक परणामों सो गुजरना पड़े एक बार cell के बारे में पता चल जाने के बार फर्स्ट इंफो अपना सफर शुरू करती है और इस दर्मियान सहाय पूर्जा अपने आसपास मौजूद अन्य cells या आगे आने वाले इवेंट्स के बारे में सूचना एकटा करती रहती है जिससे कि फर्स इंफो को कम से कम खत्रे से निकाल कर उस cells तक पहुँचाया जास सके ये सूचना एक value लेकर लोटती है जिससे कि उस आने वाले event या परणाम के बारे में जानकारी मिल सकी इन values को path information index या pindex में पहले से structure values के समुंदर से मिलान करती है जिससे कि उसके बुरे या अच्छे होने का प्रमाण मिल सकी अब क्योंकि उर्जा किसी दूसरी उर्जा को उसके values से पैचानती है परंतु हमारा दिमाग जो कि एक संपूर रेजल्ट देखने का आदी होता है इन values को चित्रों में परवर्टित कर देता है और वही चित्र हमें सपनों के रूप में दिखते हैं परंतु ऐसा जरूरी नहीं कि जैसा दिखा है वैसा ही होगा जैसा हमने कहा दिमाग सर्फ values को चित्रों में परवर्टित करता है तो जैसा चित्र आपके दिमाग ने किसी खास value के लिए आरक्षित कर रखा है वैसा ही आपको दिखेगा उधारण के लिए आपके दिमाग ने किसी कार की value friends या family के साथ सफर करने के लिए आरक्षित कर रखी है तो time cycle में अगर कोई दोस्ता न साधन आपके साथ आगे सफर करने वाला है तो आपको सपने में कार दिख सकती है तो मुखे रूप से सपने तीन तराके होते हैं जिनको हम संग्षिप में समझाएंगे पहला draining जैसा कि हम जानते हैं कोई भी परणाम निरंतर time cycle में गत्मान होता है फिर चाहे वो उस समय जाग रहा हो या सो रहा हो जागते समय हम तरक करते ही रहते हैं या कहें हम किसी अवस्ता को लेकर अपना मत रख सकते हैं उधारण के लिए आपका आपके मित्र के साथ किसी बात पर बहस करना या समर्थन करना पूरा तरक आपके पिछले अनुभव या जानकारी पर ही आधारित होता है अब क्योंकि हर चीज उर्जा का आदन प्रतान कर रही है तो किसी बात पर जब आप समर्थन करते हैं तो वास्ता में टाइम सकल के अंदर आप उस उर्जा को घ्रेंड कर रही होते हैं और जब आप भहस कर रही होते हैं तो अपनी उर्जा का आने वाली उर्जा से तुलना करके अपनी उर्जा के बल पर उस उर्जा आपको परे धकेल रहे होते हैं और ऐसा आपकी चेतना अवस्ता में हमेशा चलता रहता है परंतु जब आप अच्छे तवस्ता में चले जाते हैं और आपकी सोच का नियंतरन हट जाता है तब path information index आपके द्वारा लाएगी अंचाही उर्जा से छुटकारा पाने लगती है क्योंकि path information index आपकी सबसे बड़ी साहती होती है और वहवाई उर्जा रखती है जो कि आपकी first info को उसके उच्चितम अस्तित्व तक पहुचाने में मदद करेगी जैसे कि आपका एक teacher बनना तो teacher आपका उच्चितम अस्तित्व होगा जब यह उर्जा रहा हो रही होती है तो आपकी दिमाग यानि की एक परणाम जिसे सिर्फ किसी उर्जा का एक संपूर विक्सित रिजल देखने की ही आदत होती है तो इस रहा होती हुई उर्जा को वे चित्रों में परवर्दित कर देता है और वही चित्र आपको सपने के रूप में दिखते हैं ऐसे सपने अक्सर किसी बात की और इशारा ना करके महज आपकी बीटी हुई दिन चर्या पर ही आधारित होते हैं दूसरा है पाथफाइंडर ऐसे सपने जो कि आपके जीवन की महतपूर आने वाली गटनाओं का चित्रन करते हों पाथफाइंडर ट्रीम्स कहलाते हैं फरस्ट इंफो अपनी उर्जा शेत्र का निरंतर विस्तार करती रहती है जिससे कि उसे उसकी उर्जा शेत्रिया एनर्जी स्पीट के मताबिक परणामों को देख सके या पास सके first info की energy speed को बढ़ाने के लिए इसे निरंतर successive cells की आवशक्ता रहती है ये successive cells उसके लिए पहले से ही समय द्वारा निर्दार्द कर दिये चाते हैं first info को तो मात्र एक पहली की तरह इने time circle में ढूणना होता है अब मान लीजिए किसी first info को किसी परणाम को पाने के लिए 10 successive cells की आवशक्ता है इन 10 cells को पाने के बाद ही वो उस रफतार पर पहुँच पाएगी जिस पर की एक इक्षित परणाम ट्रेवल कर रहा है अब मान लीजिए उसे साथवां cell ढूणना है तो वो उस तक कभी पहुच पाएगी या उसे ढूणने के लिए उसे निकलने वाली उर्जा शेत्र को तभी पढ़ पाएगी जब उसके पास पिछले 6 cells पहले से ही मौजूद हूँ pathfinder के चार मुख्य प्रकार होते हैं पहला straight to straight माल लीजिए आपका घर एक time cycle है उसमें पांच कमरे पांच information group को व्यक्त कर रहे हैं अब माल लीजिए आप किचिन में हैं और study room में जाना है यहां आपको study room का पता पहले से मालूम है तो आप आसानी से उस room में जा सकते हैं तो किसी time cycle के अंदर अगर साहिक उर्जा मन चाहे cell को रखे हुए information group से पूरी तरह पर्चित है तो ऐसे dreams को straight to straight कहेंगे ऐसे dreams में dreamer कोई अपरत्याशित घटना होता हुआ नहीं देखेगा दूसरा है straight to turn ऐसे dreams में माल लीजिए घर को तो आप चानते हैं परन्तु उसकी कमरों से पूरी तरह अंजान है अब अगर आपको study room से किसी book को लाने को कहा जाए और मातर एक दिशा दे दी जाए तो आपका kitchen से लेकर study room तक का रास्ता पूरी तरह अंजान होगा उसी तरह अगर कोई सहायक उर्जा किसी information group और उसमें उस समय सफर कर रहे cells या परणामों से अंजान हो पर फिर भी उसे उस रास्ते से गुजरना पड़े इसके लिए वे अपनी उर्जा का इस्तमाल उन सभी नजदी की cells या परणामों की उर्जा शेत्र को पढ़ने में ल देख रहे किसी व्यक्ति को आर्थिक रूप से ठगने वाला है तो ऐसी लोटती हुई उर्जा शेत्र को हमारा दिमा किसी शेयार लॉंब्री या किसी व्यक्ति की तस्वीर जिसे वे व्यक्ति वास्तविक दुनिया में धूर्त मानता हो उसका पीछा करता हुआ या उसका सपने में देख सकता है जिस व्यक्ति को टायमस्राय में इस प्रकार के रास्ते से बजरना पढ़े उसका जीवन थोड़ा कठनाई बरा हो सकता है एसे ड्रीमस में या टायमस्राय में ऐसे रास्ते जो की पूरी तरह से अंजान हो उधान के लिए आपके लिए वो घर ही पूरी तरह से अंजान हो और फिर आपको बोला जाए कि स्टडी रूम से बुक लेकर आईए बिना आपको ये बताए कि किस दिशा में जाया जाए जब टाइम साकल और उसकी ग्रुप्स और उन ग्रुप्स में सफर करने वाले सेल्स और परणाम सभी साय कूर्जा के लिए अंजान हो तो ऐसे रास्तों पर चलना टर्न टू टर्न कहलाता है ऐसे सफर में किसी व्यक्ति को कोई अंचाहे या चाहे बदलावां से होकर गुजरना पड़ता है ऐसे रास्तों पर चलने वाले को ड्रीम्स अंजाने और रहस्ते में होते हैं चौता है टर्न टू स्ट्रेट ए स्ट्रेट टू टर्न से उल्टे होते हैं जिसमें आपको study room से पुने kitchen में आने को कहा जाता है जिसका रास्ता आपको पहले से ही पता होता है और तीसरा प्रकार है destiny unlocker जब सहायक उर्जा अपनी first info के लिए सारे cell से खटा कर लेती है तो उसे एक ऐसी उर्जा की अवशक्ता होती है जिससे की वे अपने cells की उर्जा को एक वास्तविक परणा में बदल सके दूसरे शब्दों में कहा जाए तो first info की किसी ब्रांच में पहले से मौजूद cells के सत्यापन के लिए उसे ऐसी उर्जा की अवशक्ता होती है जिससे की वे वास्तविक प्ता में मौजूद उसकी रफ़तार पर सफर कर रहा किसी एक्षिक परणाम को व्यक्त कर सके इस उर्जा को इवेंट की उर्जा कहते हैं इवेंट के बारे में और जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाए इवेंट से मिलने वाली उर्जा फर्स्ट इंफो के अंदर मौजूद सेल्स को चार्ज कर उसे उसकी रफ़तार पर सफर कर रहे अन्य परणामों तक पहुचाने में मदद करती है डेस्टनी अनलोकर के और बढ़ रहे इस व्यक्ति को होने वाले इवेंट से निकलने वाली उर्जा का प्रभाव या वैल्यू का उसकी फर्स्ट इंफो के पास मौजूद सेल्स को स्वप्ल में चित्रों के मादम से देखता है जैसे कि अगर कोई व्यक्ति किसी पेड़ से फल को अपनी जोली में गिरता हुआ देखे तो इसका मतलब उसे उसकी सफलता मिलने ही वाली है रिकर्सिब ड्रीम्स ऐसे सपने जिनकी पुने आवरती एक क्रम बद्द तरीके से हो उन्हें रिकर्सिब ड्रीम्स कहेंगे और यह अकसर पात फाइंडर ड्रीम्स का मुख्य पैचानने का तरीका है जैसे कि आप किसी सपने को हर रात आगे भरता होँआ देखें या एक ही सपने को कुछ फेर बदल के साथ बार बार आता हुआ देखें दूसरा है individual dreams, ऐसे सपने की आवरती कुछ दिनों या एक बार ही होती है, ऐसे सपने वास्तिवक्तामे किसी अच्छे या बुरे परणाम का आपके पास से होकर गुजरना या आपके रास्ते पर उसके प्रभाव को दर्शाते हैं, हाला कि first info आपको उसी रास्ते पर ही प्रभाव कर पाए तो कुछ समय के लिए आपके लिए परणाम सकारात्मक या नकारात्मक हो सकते हैं, यह प्रभाव कुछ बेहती दुरलब मामलों में स्ताई हो सकता है कि कोई first info अपने रास्ते को किसी परणाम की मौजूदगी में बदले, ऐसे उच्छ तीवरता लिए परणामों से प्रभावित होकर अपने रास्ते में फिर बदल करना first info की एक खूबी ही है, जिससे की आपको किसी बड़े खत्रे से बचाया जा सके